अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूंगा आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में saudi se india जाने का जो ट्रैवल रिक्वायरमेंट्स है,
Ladies and gentlemen, boys and girls, we have now arrived at our destination. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened and open the overhead bins carefully. Once
recently मेरे कई फ्रेंड्स गए, उनका क्या एक्सपीरियंस रहा ये शेयर करूंगा इस वीडियो में, क्योंकि pcr test चाहिए या नहीं चाहिए इसको लेके काफ़ी लोगों में एक डर, कन्फ्यूज़न है। क्योंकि इससे पहले के वीडियोस में मैंने आप लोग को बताया कि इंडियन गवर्नमेंट ने 14 फरवरी से ये एडवाइजरी जारी किया है, जिन्होंने वैक्सीन का डोज ले लिया है उनको pcr test कराने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा इंडिया में क्वारंटाइन भी नहीं होना है। ये बहुत सारे रूल को जो है हटा दिया गया है, क्योंकि कोविड के केसेस अब कम आ रहे हैं हर एक कंट्री में। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले saudiarabia का जो अपडेट है कोविड का और फ्लाइट का वो शेयर कर देता हूँ। तो देखिए, saudiarabia में भी लास्ट टू वीक से कोविड के केसेस कम हो चुके हैं, हज़ार से कम केसेस आ रहे हैं लास्ट वन वीक से। आज की अगर बात करें, लगभग साढ़े छः सौ केसेस आए, ये बहुत अच्छा साइन है। इंशाल्लाह बहुत जल्द saudiarabia में भी कोविड रिस्ट्रिक्शन हट जाएगा। आप लोगों ने नोटिस करा ही होगा कि कोविड के केसेस जैसे ही कम हुए, वर्ल्ड के कई देशों ने वैक्सीनेटेड लोगों के लिए अपना जो कोविड रिस्ट्रिक्शन है उसको हटा दिया। स्पेशली जो pcr test, क्वारंटाइन का रूल है इसको हटा दिया। तो आज फरवरी का लास्ट डे है, कल से नया मंथ स्टार्ट होगा मार्च का, और काफ़ी लोग ये उम्मीद में हैं कि saudiarabia भी अपना जो कोविड रिस्ट्रिक्शन है वो हटाएंगे, एटलीस्ट जो वैक्सीनेटेड लोग हैं उनके लिए जो रिस्ट्रिक्शन है वो हटेंगे। तो मार्च का गाइडलाइन फ़िलहाल अभी तक आया नहीं है, जैसे ही आएगा मैं आप लोगों तक शेयर करूंगा। इसके अलावा एक गुड न्यूज़, जो लोग उम्रा करने के लिए जाने वाले हैं, इससे पहले रिक्वायरमेंट था कि 12 साल से कम उम्र के बच्चे नहीं जा सकते उम्रा करने के लिए। उसके बाद इसमें चेंजेज हुआ कि जो लोग 7 साल की उम्र के हैं उससे नीचे नहीं जा सकते, और फाइनली अभी इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो ये गुड न्यूज़ उन पेरेंट्स के लिए है जिनके साथ में बच्चे हैं, अगर उनको जाना है उम्रा करने के लिए तो बिल्कुल वो अपने बच्चों के साथ में जा सकते हैं। इससे पहले क्योंकि बच्चों को अलाउ नहीं था तो बहुत सारे पेरेंट्स जो है उम्रा का प्लान नहीं कर पा रहे थे। तो चलिए अब मैं इंडिया जाने का जो रिक्वायरमेंट है वो आपको बता देता हूँ। अब saudiarabia के कोई भी एयरपोर्ट से जा रहे हैं या फिर saudi के बाहर दूसरा कंट्री से भी आप इंडिया जा रहे हैं और वो कंट्री 87 कंट्री का लिस्ट में है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ इंडिया का, तो फिर आपको pcr test करा के जाने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने वैक्सीन के डोजेज ले लिए हैं तो।
आपको इंडिया जाने के लिए सिर्फ एयर सुविधा रजिस्ट्रेशन करना है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आप नहीं करोगे एयरलाइंस वाले आपको अलाउ नहीं करेंगे। अगर आप खुद से टिकट बुक किए हैं और खुद से एयर सुविधा का रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो में बताया है कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, तो आप ये वीडियो का हेल्प लेके खुद से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अगर आपने कोई ट्रैवल एजेंसी से बुक किया है टिकट तो वो खुद करके देते हैं, आप उनसे बात कर लीजिए। आप अपना टिकट, वैक्सीन सर्टिफिकेट्स, एयर सुविधा का रजिस्ट्रेशन और पासपोर्ट लेके जाइए एयरपोर्ट में। वहाँ पे सिर्फ आपका एयर सुविधा का रजिस्ट्रेशन चेक होगा। इससे पहले pcr test चेक हो रहा था, वो नहीं होगा। एक्चुअली स्टार्टिंग में हुआ क्या, बहुत सारे एयरलाइंस वाले अवेयर नहीं थे, क्योंकि हम और आप डेली न्यूज़ देखते हैं, हम लोग बहुत ज़्यादा अपडेट रहते हैं, रियल टाइम में हम लोग अपडेट रहते हैं। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो रियल टाइम में अपडेटेड रहते हैं। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स को अभी तक पता नहीं है कि इंडिया जाने के लिए अब pcr test का ज़रूरत नहीं है। लास्ट वीक मैं एक फ्रेंड के रूम में गया था, मैं उसको बताया कि अभी pcr test कराने की ज़रूरत नहीं है, तुम ऐसे ही जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। वो मेरे साथ में आर्ग्यूमेंट करने लगा कि नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, कैसे बिना pcr test का एंट्री मिल जाएगा। लास्ट में मैंने इंडिया का जो ट्रैवल एडवाइजरी है उसको खोल के दिखाया, तब वो यकीन किया। तो इस तरह के बहुत लोग होते हैं जिनको पता नहीं रहता है। तो आप में से जो भी saudi se india जा रहे हैं, एयरपोर्ट में जाओ, 72 आवर्स पहले आप एयर सुविधा का रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। उसके बाद एयरपोर्ट जाइए, आपको इमिग्रेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एयरलाइंस वाले भी सिर्फ आपका एयर सुविधा का रजिस्ट्रेशन ही चेक करेंगे। फिर saudi से फ्लाइट में जब आप इंडिया जाओगे, इंडिया में आप दिल्ली जाओ, मुंबई जाओ, कहीं पे भी जाओ, वहाँ पे भी सिर्फ आपका एयर सुविधा का रजिस्ट्रेशन ही चेक करेंगे। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोग को बता देता हूँ, कोई भी कंट्री जब आप जाते हैं ना, तो जाने के समय आपका पेपर ज़्यादा चेक किया जाता है। जब आप वो कंट्री में पहुंच जाते हो तो वहाँ पे ज़्यादा चेक नहीं किया जाता है। वहाँ पहुँचने के बाद ऑफिसर्स जो है जल्दबाजी में रहते हैं, आपसे वो पासपोर्ट मांगेंगे, पासपोर्ट चेक करके वो स्टम्प मार देते हैं कि बंदा पहुँच गया। उसके बाद आप आराम से अपना घर जाओ, कोई दिक्कत नहीं होगा। आप में से जिसने भी रिसेंटली saudi se india का ट्रैवल किया है, आप अपना एक्सपीरियंस कमेंट करके बताइए ताकि दूसरों को भी हेल्प मिले। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.